नमस्कार, कैपिटल टीवी के स्पेशल स्टोरी में मैं दिव्या आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बिहार विधानसभा चुनाव के पहले नीतीश कुमार एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। वो कोई भी ऐसा मौका नहीं छोड़ना चाहते जिससे उन्हें आने वाले चुनाव में नुकसान सहना पड़े। वहीं अब नीतीश कुमार ने युवाओं को लुभाने के लिए प्रदेश में नौकरियों की बहार लगा दी है। जी हाँ, बिहार सरकार के द्वारा हर सेक्टर में खाली पदों पर भर्ती कराई जा रही है। विभाग के द्वारा खाली पदों पर बहाली निकाली जा रही है। ऐसे घड़ी में अब राज्य भर में कचहरी सचिव और न्याय मित्र के पदों पर बहाली निकाली गई है। हर जिले को दिसंबर के अंत तक बहाली करने का कड़ा निर्देश दिया गया है। आपको बता दें कि राज्य के पंचायतों में कचहरी सचिव और न्याय मित्र के 3,810 रिक्त पदों पर जल्द बहाली होने वाली है। प्रदेश की आठ हजार तिरपन पंचायतों में कचहरी सचिव के 7,623 पद हैं। न्याय मित्र के भी 7,623 पद हैं, लेकिन वर्तमान स्थिति में 6,117 कचहरी सचिव और 5,329 न्याय मित्र कार्यरत हैं। वैसे कचहरी सचिव के 15,006 पद और न्याय मित्र के 2,304 पद पर जल्द ही बहाली होने वाली है। पंचायती राज विभाग की ओर से इस बहाली को इस साल के अंत तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। वैसे इस बहाली में आरक्षण रोस्टर के अनुसार कचहरी सचिव और न्याय मित्र को एक फिक्स मानदेय मिलेगा। कचहरी सचिव के लिए न्यूनतम फ्रिक्शन एवं योग्यता इंटरमीडिएट पास होना है, जबकि न्याय मित्र के लिए शैक्षणिक योग्यता लॉ ग्रेजुएट होना है। ग्राम कचहरी और न्याय मित्र की बहाली की प्रक्रिया प्रखंड विकास पदाधिकारी की अध्यक्षता में गठित कमेटी के माध्यम से होती है। इतना ही नहीं, अभ्यर्थियों के शैक्षणिक अंक और आरक्षण पोस्ट के आधार पर ये चयन प्रक्रिया पूरी की जाती है। इतना ही नहीं, पंचायती राज विभाग के निदेशक आनंद शर्मा ने जानकारी दी है कि कचहरी सचिव और न्याय मित्र के रिक्त पदों पर दिसंबर तक भर्ती करने का लक्ष्य रखा गया है। वर्तमान समय में कचहरी सचिव को 6000 का मानदेय का भुगतान होता है, जबकि न्याय मित्र को 7000 प्रति माह मानदेय का भुगतान करना होता है। अब समझते हैं क्या होता है ग्राम कचहरी में काम। ग्राम कचहरी में कचहरी सचिव रजिस्टर को मेंटेन करने के साथ साथ सरपंच में कार्य में मदद करते हैं। न्याय मित्र कचहरी में सरपंच को न्यायिक मामले में सलाह देते हैं। पंचायत स्तर पर छोटे मोटे विवाद के निपटारे में इनका बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है। कचहरी सचिव और न्याय मित्र लंबे समय से मानदेय में बढ़ोतरी करने की मांग कर रहे हैं। बिहार के पूर्वी चंपारण में सबसे ज्यादा कचहरी सचिव का पद खाली है। वहीं मुजफ्फरपुर में सबसे ज्यादा न्याय मित्र का पद खाली है। उसके अलावा अन्य जिलों में भी बहाली की जाएगी। वैसे बिहार में नीतीश सरकार बड़े पैमाने पर नौकरी और रोजगार देने की बात कर रही है। वहीं दूसरी तरफ national career service NCS portal पर बिहार के बेरोजगारों के रजिस्ट्रेशन कराने की संख्या लगातार बढ़ रही है।
2023 में ये संख्या 16 लाख के करीब थी, जो 2024 में बढ़कर 18 लाख से अधिक हो गई है। बिहार के बेरोजगारों में पीएचडी धारी से लेकर कम पढ़े लोग भी शामिल हैं। नेशनल करियर सर्विस पोर्टल के आंकड़ों में ये खुलासा हुआ है। विशेषज्ञ कह रहे हैं कि बिहार में बेरोजगारी बड़ी समस्या है। सरकार को कृषि और स्मॉल इंडस्ट्री के क्षेत्र में रोजगार क्रिएट करना होगा। आपको बता दें कि नीतीश सरकार ने 2020 में 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार देने का वादा किया था। tejaswiyadav ने भी नौकरी और रोजगार को बड़ा मुद्दा बनाया था। बिहार सरकार के मंत्री विजय कुमार चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दावा किया था कि 5 लाख से अधिक नौकरियां नीतीश सरकार के कार्यकाल में दी गई है। इतना ही नहीं, 12 लाख से अधिक सरकारी नौकरियां एक साल में देने वाले हैं। वहीं 20 लाख से अधिक रोजगार दिया जा चुका है और बड़े पैमाने पर बिहार में रोजगार लोगों को मिल रहा है। लेकिन सरकार के दावे से उलट नेशनल करियर पोर्टल पर बिहार के बेरोजगार जिस प्रकार से नौकरी मांग रहे हैं वो चौंकाने वाले हैं। नेशनल करियर सर्विस पोर्टल में देश भर में 1 करोड़ से अधिक वैकेंसी है, जबकि नौकरी मांगने वालों की संख्या 87 लाख ही है। 2023 में पोर्टल पर केवल चौंतीस लाख इक्यासी हजार नौ सौ चौवालीस नौकरियां ही थी। इनमें 2024 में 214 फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। नौकरी मांगने वाले बेरोजगारों की संख्या तिरपन फीसदी की वृद्धि हुई है। वहीं 2023 में पांच लाख पच्चीस हजार सात सौ अड़तालीस बेरोजगारों ने पूरे देश में नौकरी मांगी थी। इस साल ये बढ़कर सतासी लाख बीस हजार नौ सौ हो गया है। पूरे देश के स्तर पर देखें तो पोर्टल पर नौकरियां अधिक है, उसके मुकाबले बेरोजगारों की संख्या कम है। जानकार ये कहते हैं कि नौकरी मांगने वाले वैसे बेरोजगार की संख्या अधिक है जिनकी जरूरत कंपनियों को नहीं है। अर्थशास्त्री एन के चौधरी का कहना है कि बेरोजगारी बिहार के लिए एक बड़ी समस्या है। सरकार के लिए और राजनीतिक दलों के लिए ये एक चैलेंज है। एन के चौधरी का कहना है कि बेरोजगारी उस सेगमेंट से है जो मिडिल का, अ, क्लास से जुड़ा है, जो पढ़े लिखे हैं, जो युवा हैं, वो राजनीतिक हलचल मचाने वाले होते हैं। एन के चौधरी का ये भी कहना है कि बिहार का एजुकेशन सिस्टम रोजगार पैदा करने में सक्षम नहीं है, उनको बेहतर बनाने की जरूरत है। साथ ही खाली पद पर सरकार के स्तर पर या फिर निजी स्तर पर उसे भी तेजी से भरने की आवश्यकता है। वैसे बेरोजगारी को कम किया जा सकता है। वैसे पूरे देश में जॉब की समस्या है। केंद्र सरकार के नेशनल पोर्टल के माध्यम से बिहार के युवा भी अधिक से अधिक रोजगार पाना चाहते हैं, इसलिए वहां रजिस्ट्रेशन भी करा रहे हैं। बिहार में बेरोजगारी तो लंबे समय से एक बड़ी समस्या रही है। बिहार सरकार को कृषि और स्मॉल इंडस्ट्री में अधिक से अधिक रोजगार कैसे क्रिएट हो, इस पर ध्यान देने की जरूरत है। इसके लिए विशेषज्ञों से बिहार सरकार स्टडी, स्टडी भी करा सकती है। लेकिन इन सबको देखने के बाद तो नीतीश सरकार पर एक बड़ा सवाल भी उठता है कि अगर सरकार नौकरियां दे रही है तो वो पोर्टल पर दिखाई क्यों नहीं दे रही है। वहीं अगला साल जो है विधानसभा का चुनाव भी है। इस चुनाव को लेकर के भी बिहार सरकार यानी कि nitishkumar जो है लगातार युवाओं को लुभाने के लिए नौकरियों की बहार लगा रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये एक चिंता का विषय है कि पोर्टल पर जो रोजगार देने की बातें होती हैं वो रोजगार युवाओं को नहीं मिल रही है। तो फिलहाल इस पूरे खबर पर आपकी क्या कुछ राय है हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस खबर में आज के लिए बस इतना ही। अन्य खबरों के लिए हमारे साथ ऐसे आगे बने रहे और देखते रहिए। तब तक के लिए Capital TV Bihar. धन्यवाद।